हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Gudlax Plus Syrup के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमें Gudlax Plus Syrup का उपयोग कब कब करना है, इसके साइड इफेक्ट क्या क्या है और इसका उपयोग हमें कब नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, Gudlax Plus Syrup को मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड कंपनी द्वारा बनाया जाता है तथा इस दवा में सोडियम पिकोसफेट, लिक्विड पैराफिन और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया साल्ट मौजूद होता है। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं हम इसका उपयोग कब करते हैं। तो दोस्तों, इसका उपयोग हम कब्ज और हार्निया जैसे समस्याओं में हम Gudlax Plus Syrup का उपयोग करते हैं। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि Gudlax Plus Syrup के साइड इफेक्ट क्या क्या हो सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें आपको दस्त, पेट खराब, पेट में ऐंठन, फ्लैशिंग और बहुत ज़्यादा पसीना आने जैसे साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों, ये साइड इफेक्ट हमेशा नहीं होते, फिर भी संभव है। इसलिए यदि आपको इनमें से कोई सा भी साइड इफेक्ट महसूस हो तो आप इस सिरप का उपयोग बंद कर दें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क कर लें। उनसे संपर्क कर लेने के बाद ही आप इस सिरप का दोबारा उपयोग शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि Gudlax Plus Syrup किस प्रकार काम करती है। तो दोस्तों, Gudlax Plus Syrup sodium picosulfate, तरल पैराफिन और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया से मिलकर बना है, जो हमें कब्ज से छुटकारा दिलाते हैं। और सोडियम पिकोसल्फेट एक उत्तेजक लैक्सेटिव है जो मल को आगे की ओर धकेलने के लिए पेरिस्टालसिस को बढ़ाता है। तरल पैराफिन एक लुब्रिकेंट लैक्सेटिव है जो मल में पानी और वसा को बनाए रखने में मदद करता है, जबकि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया एक ऑस्मेटिक लैक्सेटिव है जो परासरण के माध्यम से आंतों में पानी खींच करने का काम करता है और मल को नरम बनाता है। साथ में यह मल त्याग करने में आसान बनाते हैं। तो दोस्तों, इस प्रकार Gudlax Plus Syrup काम करती है। तो दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं कि आपको Gudlax Plus Syrup का उपयोग कब नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, यदि आपको किसी प्रकार की ड्रग एलर्जी है या फिर पेट में दर्द है या आपको गुर्दे की बीमारी है तो आप इस सिरप का उपयोग नहीं कर सकते, क्योंकि इससे आपकी स्थिति और भी बिगड़ सकती है। यदि आप फिर भी Gudlax Plus Syrup का उपयोग करना चाहते हैं तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क कर लें, उनसे विचार विमर्श कर लें, उसके बाद ही आप इस सिरप का उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो में जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।